राधे राधे दोस्तों, आज हम बनाएंगे चौलाई और आलू की बहुत ही टेस्टी सब्जी की रेसिपी, जिसको बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी के इसको शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमें यहाँ पर लेनी है चौलाई। तो मैंने यहाँ पर जो एक गड्डी आती है वो मैंने यहाँ पर चौलाई ले ली है। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और इसको बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, इसको इस तरीके से अलग कर लेना है और साइड में हमें यहाँ पर एक बर्तन ले लेना है। जैसे हम पालक और मेथी के पत्तों को अलग करते हैं, वैसे ही हमें इसके पत्तों को भी अलग कर लेना है। जो इसके डंठल होते हैं वो बहुत ज़्यादा टाइट होते हैं तो वो अच्छे नहीं बनते हैं, तो इसलिए हमें यहाँ पर इसके डंठल को अलग कर देना है और पत्तों को हमें यहाँ पर अलग कर देना है। चौलाई जो होती है वो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करती है। अगर आप इसके फ़ायदे जानेंगे तो हैरान रह जाएंगे, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करती है। चौलाई की जो सब्ज़ी बन कर के तैयार होती है वो बहुत ही टेस्टी बनती है और ज़्यादा टाइम नहीं लगता इसको बनाने में, 10 से 15 मिनट में बन कर के तैयार हो जाती है। और ये गर्मियों में बहुत ही आसानी से मार्केट में मिल जाती है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने सारे पत्तों को अलग कर दिया है और डंठल को हमने यहाँ पर अलग कर दिया है। अब हमें यहाँ पर करनी है इसकी कटिंग। तो इसको हमें बारीक बारीक काट करके तैयार कर लेना है। तो फ्रेंड्स, cholai ki sabji खाने से हमारी आँखों की रोशनी बढ़ती है और साथ ही साथ जो हमारी हड्डियां हैं उसको भी मजबूत करती है। तो हमें cholai ki sabji ज़रूर बना करके खानी चाहिए। तो मैंने यहाँ पर इस तरीके से सारी चौलाई को काट करके तैयार कर लिया है और इसको अच्छे से वॉश कर लिया है। वॉश करते टाइम आपको इसको हल्का सा नमक डाल के वॉश कर लेना ताकि जो एक्स्ट्रा मिट्टी है वो अच्छे से हट जाए। अब हमें यहाँ पर लेने हैं चार मीडियम साइज़ के आलू, तीन से चार हरी मिर्ची, एक इंच अदरक का टुकड़ा और दो मीडियम साइज़ की प्याज। सभी को बारीक काट करके तैयार कर लेना है। तो अब हमें गैस पर कढ़ाई को चढ़ा देना है और हमें यहाँ पर डालना है सरसों का तेल। तो जब भी कोई भी हरी सब्ज़ी बनाए तो यहाँ पर आप सरसों का तेल ज़रूर डालें, क्योंकि सरसों के तेल में ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बन करके तैयार होती है। तो तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हमें यहाँ पर बारीक कटी हुई प्याज, हरी मिर्ची और बारीक कटा हुआ लहसुन भी हमें यहाँ पर डालना है। अगर आप यहाँ पर लहसुन और प्याज खाना नहीं पसंद करते हैं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो मैंने आठ से दस कलियाँ लहसुन की ली है और सभी को हमें एक साथ डाल देना है और इसको अच्छे से हमें चला देना है। तो इसको एक मिनट के लिए हमें भून लेना है हाई फ्लेम पर। तो देखिए फ्रेंड्स, कलर यहाँ पर हल्का सा चेंज हो चुका है। तो बस ज़्यादा हमें यहाँ पर नहीं भूनना है। हल्का सा भूनने के बाद साथ ही साथ हमें यहाँ पर डाल देने हैं आलू।
आलू डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब हमें यहाँ पर ऐड कर देने हैं कुछ मसाले। तो इस सब्ज़ी के अंदर हमें ज़्यादा खड़े मसाले नहीं डालने हैं, बहुत ही बेसिक से मसाले डालने हैं। तो डेढ़ छोटी चम्मच हमें यहाँ पर डाल देना है नमक। नमक आप यहाँ पर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच हमने यहाँ पर डाल दिया है लाल मिर्ची पाउडर, या फिर आप यहाँ पर चाहें तो कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर भी डाल सकते हैं अगर आप ज़्यादा स्पाइसी खाना पसंद नहीं करते हैं तो, क्योंकि हमने यहाँ पर चार से पाँच हरी मिर्ची भी डाली है। एक चम्मच हमने यहाँ पर डाल दिया है धनिए का पाउडर। अब सभी को एक बार अच्छे से हमें यहाँ पर मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद इसको हमें लो फ्लेम पर ढक कर के रख देना है पाँच से सात मिनट के लिए। तो इसको बीच बीच में हमें चलाते जाना है और बिना पानी के हम यहाँ पर इसको बना करके तैयार करेंगे। अगर बिना पानी के बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी ये सब्ज़ी बन करके तैयार होती है। तो चौलाई को हम बाद में डालेंगे जब हमारे आलू नाइन्टी परसेंट पक जाएंगे। तो मैंने यहाँ पर इसको दस मिनट पकाया है और दस मिनट में हमारे जो आलू अच्छे से पक करके तैयार हो चुके हैं। तो इस तरीके से हमें बीच में से इसको तोड़ लेना है, कट कर लेना है और चेक कर लेना है। अगर आलू इस तरीके से टूट रहे हैं तो अच्छे से पक करके तैयार हो चुके हैं। जब आलू अच्छे से पक करके तैयार हो जाएंगे तब हमें यहाँ पर डाल देनी है चौलाई। चौलाई को पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, दो से तीन मिनट में पक करके तैयार हो जाती है। तो इसको हमें बिल्कुल लास्ट में डालना है। तो अब हमें यहाँ पर चौलाई डालने के बाद अच्छे से इसको चला देना है ताकि जो मसाले हैं वो चौलाई के अंदर अच्छे से मिक्स हो जाएं। तो इस तरीके से चलाने के बाद इसको ढक करके रख देना है वापस से एक से दो मिनट के लिए। और एक से दो मिनट में हमारी जो चौलाई है बहुत ही सॉफ्ट और अच्छे से पक करके तैयार हो जाती है। तो हम यहाँ पर इसको दो से तीन मिनट के लिए ढक देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, दो मिनट हो चुके हैं और जो हमारी सब्जी है वो अच्छे से पक करके तैयार हो चुकी है। अब एक बार और इसको अच्छे से हमें चला देना है। सब्जी को चलाने के बाद अब हमें यहाँ पर ऐड कर देना है गरम मसाला। तो आधी छोटी चम्मच हम यहाँ पर डाल देंगे गरम मसाला। और अगर आप यहाँ पर सब्जी को खट्टी करना चाहते हैं तो हल्का सा आप यहाँ पर आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर आधी छोटी चम्मच आमचूर पाउडर डाल दिया है। आप चाहें तो यहाँ पर आमचूर पाउडर की जगह पर आधा नींबू का रस भी डाल सकते हैं। तो बस अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे और जैसा टेस्ट आलू मेथी और आलू पालक में आता है सेम वैसा ही टेस्ट इस सब्ज़ी में आता है। बहुत ही टेस्टी ये सब्ज़ी बन करके तैयार होती है। तो फ्रेंड्स, गर्मा गर्म सब्ज़ी को सर्व करेंगे। तो आप इस सब्ज़ी को पराठे के साथ खाएं, रोटी के साथ खाएं, किसी के साथ भी खाएं, सभी के साथ इसका टेस्ट बहुत ही अमेजिंग आता है। तो आप एक बार आलू और चौलाई की ये वाली सब्ज़ी ज़रूर ट्राई करें, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।